तीन अटेम्प्ट मानिए खत्म हो गया तो वो चौथा में नहीं दे पाएंगे।
फिर से नीतिगत कोई भी बिंदु हम नहीं कमेंट करेंगे।
नीतिगत
इसके लिए हमें अगर जानकारी भी होगी तो भी मैं कमेंट नहीं करूंगा, मैं कर नहीं सकता हूं, मैं इसके लिए अधिक अधिकृत नहीं हूं। तो आप इसके लिए शिक्षा विभाग से ही आप पता करें कि क्या हो सकता है।
मतलब
दस फरवरी से तेईस फरवरी तो ऑनलाइन आवेदन होगा। विज्ञापन तो क्लियर हो ही गया था इसी बीच में।
विज्ञापन तो मैंने बता ही दिया कि किस तारीख से आएगा।
विज्ञापन
अच्छा, कटऑफ वगैरह जो है ना सर, वो सवाल उसमें छूट गया था मेरा। कटऑफ का लेवल कुछ सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा टी आर ई वन की तुलना में टू में बहुत ज़्यादा चला गया। टी आर ई थ्री में क्या मामला है सर?
पहली बात तो ये कटऑफ हम आयोग नहीं निर्धारित करती है,
जी
ये कटऑफ तो कैंडिडेट खुद ही निर्धारित करते हैं।
बच्चे जितना मेधावी वही कटो।
आपको तो खुश होना चाहिए कि कैंडिडेट ने अच्छा प्रदर्शन किया।
जस्ट लाइक रेस है सर।
ये तो हम थोड़ी डिसाइड करते हैं। कई बार लोग ये समझते हैं कि हम लोगों ने कटऑफ इतना हाई कर दिया, अरे हमने नहीं किया, कैंडिडेट ने खुद ऐसा परफॉर्मेंस किया कि वो कटऑफ हाई हो गया। लेकिन आप इसको थोड़ा सा इस तरह से भी समझें कि प्रथम बार हम लोगों ने जो किया था, टी आर ई वन जब लिया था, तो उस समय कोई बहुत सी चीज़ों के बारे में लोगों को जानकारी नहीं थी, हम लोगों को भी कैंडिडेट के बारे में उतने अनुभव नहीं था, तो टी आर ई वन में स्वाभाविक तौर से कम गया।
जी।
टी आर ई टू में जब की जब बातें हुई तो हम लोगों ने भी अपने परीक्षा के जो प्रश्नों का स्तर को थोड़ा सा नीचे करने की बात सोचा, क्योंकि हम लोगों को लगा कि थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। हम लोगों ने अपने परीक्षा अपने प्रश्नों का लेवल को एक स्तर नीचे किया और इस बीच में कैंडिडेट लोगों ने अपना स्तर ऊपर कर लिया। स्वाभाविक है कि उनको ज़्यादा टाइम मिला, उनको भी एक एक्सपीरियंस हो गया टी आर ई वन का, तो उनका स्तर ऊपर हो गया। तो स्वाभाविक है कि एक तरफ प्रश्न पत्र का लेवल एक स्तर नीचे गया और उनका स्तर दो तीन स्तर ऊपर हो उठ गया, तो स्वाभाविक है कि वो कटऑफ ऊपर जाएगा ही जाएगा। अब हम लोग भी इसको सीख ले करके टी आर ई तीन के जो प्रश्न पत्र होंगे हम लोग भी कैलिब्रेट करेंगे और हम कैंडिडेट से भी उम्मीद करेंगे कि वो भी अपना स्तर बढ़ाते ही जाएंगे। तो स्वाभाविक है कि कैंडिडेट भी अपना स्तर बढ़ाएंगे और हम भी अपना स्तर बढ़ाएंगे।
थ्री में क्वेश्चन
तो ऐसी स्थिति में फिर से कटऑफ कहाँ जाएगा कहाँ नहीं जाएगा ये अभी कहना मुश्किल है। लेकिन इतना मैं जरूर स्पष्ट कर दूं कि अभी हम लोग Negative Marking के लिए तैयार नहीं हैं।
Negative Marking
मतलब आयोग तो आयोग Negative Marking को लागू करने के लिए आयोग की तैयारी की बात नहीं है।
जब मैं कह रहा हूं कि हम लोग तैयार नहीं है, मैं अभ्यर्थियों को भी साथ में लेकर कह रहा हूं, क्योंकि अभी अभ्यर्थी शायद उसके लिए तैयार नहीं है। जब वो उनका लेवल ऑफ प्रिपेयर्डनेस जो होता है या मैच्योरिटी जो है वो हमारे कंबाइंड सिविल सर्विसेज के लेवल तक पहुंच जाएगा जब, तो हम लोग Negative Marking भी इंट्रोड्यूस करेंगे। लेकिन अभी टी आर ई थ्री में Negative Marking नहीं होगा।
सर वो भाषा का पेपर सर जो है एक ही पेपर में टी आर ई टू की तरह ही रहेगा सर, और उसके लिए क्वालिफाइंग ये सब का सर क्या रहेगा सर?
सब सेम जैसे था, जैसे था पहले।
सब कुछ पूर्ववत, सब टी आर ई टू के जैसा। टी आर ई टू में जो हम लोगों ने जो भी टी आर ई किया है वो अध्यापक भर्ती नियमावली जो शिक्षा विभाग की है उस नियमावली के तहत किया है, और उस नियमावली के तहत ही उसमें rule seven five sub rule five में लिखा हुआ है कि कोई भी अर्हतांक निर्धारित करने का विवेकाधिकार जो है वो आयोग को है, और आयोग उसका उपयोग करती है। अगर मान लें, हम फिर से उसी बात को कह रहे हैं कि अगर हमने सबको पास कर दिया, किसी को फेल नहीं किया, तो किसी को क्या तकलीफ है। अगर आप ये कहें, और हम लोगों ने देखा है उसमें जो प्रश्न जो हैं इतने इतने मतलब स्तरीय प्रश्न थे जिसकी आवश्यकता नहीं थी। अगर कोई मैथ्स का टीचर या कोई हिस्ट्री का टीचर या कोई ज्योग्राफी का टीचर, उसको उतनी क्लिष्ट हिंदी और उसका ग्रामर, व्याकरण उसका आना जरूरी नहीं था। उसको अपने मैथ्स पढ़ाने के लिए, ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए जितनी हिंदी आवश्यक है उतनी ही आवश्यक है। तो कुछ लोग जो सफल हुए उसमें कुछ लोग जो है जो कि एक नंबर से छूट रहा है, मतलब आठ नंबर आया। आप ही लोग कहते कि मात्र एक नंबर से छूट रहा है, लो इतना टफ पेपर आ गया, इन लोगों को बोनस नंबर क्यों नहीं दिए वगैरह वगैरह। तो हमने दे दिया बोनस नंबर, सबको नौ नंबर बोनस दे दिया, सब पास कर गए। तो कोई पास अगर करता है, किसी को हमने फेल नहीं किया तो नहीं किया, किसी को उसके लिए तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अब रही बात की टी आर ई थ्री में, स्वाभाविक है कि कभी भी जो क्वालिफाइंग पेपर है उसमें हम उसकी विद्वत्ता हमको देखना नहीं है, वो मेरा उद्देश्य नहीं है। हमको देखना है कि वो मिनिमम उसको उतना ज्ञान है कि नहीं है। तो वो मिनिमम देखने के लिए हम लोग भी लैंग्वेज के जो पार्ट होगा, जो तीस प्रश्न भाषा से संबंधित हो गया, उसमें हम लोग ध्यान रखेंगे कि ऐसा इतना स्तरीय प्रश्न न हो जाए कि उसमें अच्छे अच्छे लोग भी, उसमें जो मैथ्स के अच्छे जानकार टीचर बन सकते थे, अगर उसमें भाषा के कारण से निकल जाए बाहर तो उचित नहीं होगा। और इसीलिए हम लोग इस बार टी आई थ्री में जो भाषा से संबंधित जो मामले होंगे उसका स्तर थोड़ा ठीक से रखेंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा स्तर उसमें नहीं चाहिए और कम से कम हमें उतना व्याकरण तो बिल्कुल ही नहीं चाहिए
अच्छा, भाषा में
मतलब क्वालिफाइंग पेपर में जो उसका अपना मेन पेपर होगा वो तो अलग बात है, अगर मेन पेपर जिसका हिंदी है वो तो ठीक है, अपना होना ही है उसको उसका।
क्वालिफाइंग।
ऑप्शन सर चार ही होंगे या पांच? मतलब अब तक चार दे रहे थे आप।
अभी हम लोग उसमें परिवर्तन नहीं करेंगे। जैसा मैंने बताया कि बहुत से चीज़ों को हम भविष्य के लिए छोड़ रहे हैं, और जैसे Negative Marking मैंने बतलाया, उसी तरीके से ऑप्शंस के बारे में भी जो टी आर ई टू में है वही वही टी आर ई थ्री में रहेगा।